वंस अगें वेल्कम बैक तो दे प्रोग्राम आज दे सेग्मेंट विच तोड़ी मुलाकात करावांगे डॉक्टर हर्बन सिंग कंडोला ना जड़े के साधे नो ने थे आके गुरुबानी दुथे आके विचार विटंद्रा करेया कर देने आज दा विशाज इस दे बार इसी गलबात करनी है इस दी बहुत चर्चा चल दी है अते इस शब्द नो बहुत वरी पड़िया जानदा है सर्वर रोग का अख़द ना असल विच गुरु साब सिधान तक तो औरते सानों की समझा रेने की केड़े रोग दी गाले कर रेने की उपाव दस रेने की दारू की है असी इस तुकता इस्तमाल कर रेंए के जी इस दे इस अपने स्रीरिक बेमारियां नो ठीक कर सकने का तो ये इस दे बहुत सारे समागयं भी हों देने की गुरु साब जेकर एहे तोकता करके सिर्द दे तक कि इसनाल सारी बिमारियां उससे में ख़तम हो गयां सी या आज ख़तम हो रही है ने इसमन दो चार्ज गलबात कर दे लेने परस्पेक्टिव डॉक्टर हर्बान सिंग कंडोला दा जियानुजी वाहिब जी का खालसा वाहिब जी की फदेजी इस तरह तरह तसी अब जी न बुटले सिदातनों समझे जदों सी तरम दे जो कर्म करते हैं गुर्मत दे मुटले सिदातन दे उल्ट करते हैं ओ एक कर्मकान दे एक रिचूल बनके रहे जाए जाए जिए जीवन अंदर कोई पाजिटिव तवदीली नहीं आंदी जो पीस हैपीनेस खुशिया नान दे जिसले ही मनोख आज पटकदा फिरदा है ओस अनू कदे मिलदा नहीं जी और एदे चिए इंपोर्टनेंट कर ले भी हैगिया के जदों सी कर्मकान दाच असी पहें हैं साड़ा यूथ देखदा के इननू कुछ नहीं मिल रहा ते ओ फिर परे हैं उन्दा जन्दा हैगा कर्मत अंदर हर्बी जी गुरुपाचा आत्मक रोग जो मेंटल डिजीज इसे उची नहीं कहते हैं हमें दीरक रोग एदी घल कर दी एदी बचार कर दी है तो एदे विच फिर दारू आउखद की हैगा सत्गुर्दा सच्चा गयान रभी गुणा दी सांज पाके होकम अंदर चलना इस मानसक रोगां दी दारू है जिस सिखने भी आउखद नाम दा दारू ले लेया मानसक रोगां नू मटा दता स्रीर क्रोग फिर उनू लग देनी जहां फिर बहुत ही किते कताई कटी लग देनी जी अच्छा इस डॉक्टर भी मन देने के जदो कोई साड़ अंदर एक कीमिकल पैदा हुदेने इस सेंटिपकली दस्या गया है गा कि उधेने साड़ा इम्यून सिस्टम बदा है एथे ही गुरू-साब कहांदेने टू उसनू कर मानसक रोगां तो देनो पिर लिदे तेरा मेदो सिस्टम बद जाएगा उन्हे ते कि मानसक ताउरते ज एक बहुत बड़ा प्लेक है कि मानसिक आत्मक ताउरते जे सिख रूगी होगे और गुना विकाराना परया होगे चिंता बचैनी स्ट्रेस हों में दीर रोग ज फस्या होगे अर्दास करना जाप करना स्रीर क्रोग मिट जानगे इप्रैक्टिकल नी लॉजिकल नी आज एक्क अच्छा उदे विच देखन दी का लोड एवी है कि ए सोच ए बलीफ सिस्टम है ना हर पीजी साड़ा के जाप करना थोड़े स्रीर क्रोग मिट जानगे इप्रैक्टिकल जीवन दा असली मक्सदों असी पुल जानने है कि साड़ा फोकस ना चाहिए आत्मक रोग मिट आउ जाना सी उसी उसी दा गल्द पासे लग जाना है तो इस बड़ी इंपोर्टेंट पॉइंट है गा इस एक लिए गुम्रा होने वाली का लाई होना तरमदी दुनियां दा सिक दा फोकस सिर्फ ते सिर्फ आत्मक रोग मिट आउन वाल ही होना चाहिए जी स्रीर क्रोगां तो पर इस बाई प्रोड़क्त है गा ज़द आत्मक रोग दा लाज ला बलिया दारू ले लिया तो आटोमेटिकली साथा इम्मून सिस्टम बाद जाना इस ना दी अदर वे राउंड पर समझाया जाना इस करके जीवन दे मार्ग तो पठक जाना जाना है जदो सिक दा फोकस कांट जाना है वे जाना कशिक पर जाना है जिए ज़ए ज़ए ज़ंहीं ने कोर्द आज साढ दाज करकांग दा हमकérica जाना जैकली साठीडर्म धा गष्ट करांग उन यह जhã जानी इन का ने वोर्ड़क कांट जाना है जिए ज़एन दार इंड जीवन मश्क जाना डी है सारी दी सारी पानी मन नो इस शब्द सुर्द दी विचार है गी गुरुबानी आउटसाइड दुनिया दी नी सोच बहेवियर विचार थौट संसकार बदलना उपदेश है उन सर्व गुरो का आउखद नाम के परस्पेक्टिव दे विचापा गल गलिए इस सिदान्त नो ग गुरुबाद्शा सानुकी सिदान्तिक तारते की गल कैने गुरुबाद्शा हर्पीजी मैं पढ़के हरान रहे गया कि इस शब्द अंदर पाद्शा दुनिया अंदर सब तों बड़ी बिमारी जो मानसर करोग है ना मेंटल डिजीज है उदे कारन उदे जीवन अंदर ढर्वान एधान जैने लिए मनोग तु स्रीर करोगा दीन ना दोऑन ने बहत बरत रहा है गां पर जो श्रीर करोगा दी जड़ है ना मानसर करोग आत्म करोग उस्दा दारू तु कदर लेंदा निया गल्दपासे लगए उन जिए को यह मेसेज है आःपीजी काह सकते है This message is for the whole humanity, and it's for black, white, and brown, and old, and we have to talk about the vision and the Lord, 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 and the Lord. रहा हो दी तो कहा है कुछार पीजी पावर थे दा भी डॉक्टर स्पेशलिस्ट तो समय उन देनी सी के बैद ही जड़ा दुआया देसी दुआया दिन्दा होंगा सी आज जब मैं विचार इसनू आज जब मैं ते फैमिली फिजिशिंज भी हैगे स्पेशलिस्ट भी हैगे पर आपने विचार करने है आज दे जीवन ते टुकागे अज दे जीवन की मक्सद है कि बिजनरी गल किती है गुरुबाद शाक देने कि आज डॉक्टर स्पेशलिस्ट तु इदे अर्थ हैगा रहो दी तुक्दा पावर थे हैगा वो के दे श्रीरक रोगां दिया दिवा बहुत अंजान है कि दे तु बड़ा अंजान है गा जो श्रीरक रोगां दी जड़ है जितों श्रीर दिया सारिया बिमारिया पैदा हों दिया मांचिक रोग मेंटल डिजीज इस दा कोई तु दू दिन दाने बैद न पोले डारू लाए तु केड़ी दौाई दे जान दा हर्भी जी हुन यह थे डाक्टर भी मंदे ने के मांसिक रोगां करके ही स्रीरक रोग बहुत पैदा हुंदे ने बिल्कुल जी मैं अधर डेया विस टाक्टर हों के दे यह से अवर्फिंग इस इन यॉर मांड़ी दा उजड़ा तोड़ा मुख कारण जेकर देख जाए तो मांसिक लेवल ते पहला आई है कि उत्थो ज्यादा बंदी आएगी है हुन हर्भी यह थे एक पॉइंट आप ले लिए पावें गुरु पार्शा इत्थे बैद दी गल कर दे हुन आपा रोजाना जीवन से देखिए सिक संगत लेई गुर्दवारा ही बहाद है उत्थो मा दुवानिया दी अरदासां किती है जांदिया ने ताँ फिर एक करमकान रहे जांदा गुरु पार्शा दे सिदाधतों वसी फिर उल्ट कर दे है गया हुन दुवानिया दी खापत तब दी जादे क्योंके मांसिक रोग जड़े साड़े ओहो बदी जांदे ने बाकी शाव चांदे ने पहली तो कह गिए दुख भिछोड़ा एक डुख-बोक को डुख भिछोड़ा होंदा हेगा हाट जोँ रजो जड़ी हैगि यह मानसिक बिवारी है देखे है तादे साजदे मारकतों पाटक जाना इस नो के दिन dziुख भिछोड़ा पार्शा आख दे तेने तेरे अंदर जो मानिशक रोग मेंटल चीज है ना चिंता, डर, फिर, बेचैनी, टेंशन, प्रेश, डिप्रेशन, वरीज, एंग्जाइटी, क्रोध, ग्रीड दा कारन की है, ते दुख भी छोड़ा, तेन में कारं दा स्दा कारन की है, गुर्शाप अच्छा के दीने तू भाणियां पाई तेरे जीवन मक्सद की है, तू भाणियां तू काउन आए तरी होंत की है, तेरी हुझाया, तेरी अन्दिख की है, तेरे अनदिख वोग मेंश. इस बारे होर्ट वर्ट को ने इन्फरमेशन लेने जिए छोड़ी जी प्रेक्त बाद है तू हैँ कोण है तू पूल गया तू प्रमादमा थी अंस है हमें कारन तू अपनी ही वक्री दुनिया पर क्रियेट कर लेए अपने मंदा तू गुलाम बन गया अपने मंदा बनन से तू मास्टर शरीर कतल थे जूना तू सिक गया है आत्मक ताल थे तू इस करके एक किया, एक दुक पोख लग गया। पोख हनदा रब गे दुनियवी पदारता, सरीर क सहूल्ता, दे तरशना दे अंदर hail आजाना, नोह कें दे पोख. एक दुक पोख, औंदे पहर प्रमा प्रमान कें दे ने अपने जो दों साचतउां तु मुड गया है। उलिया अब जीनों जीवन विच्यों तू बसार देता है, तां तू दुनियावी पदार था, सिरीर के सहूलता, पावर स्टैटिस, मेटीरियल वेल्थ दा, इसनों ही तू अपना जीवन दा, मनोर समझ ले, कारता है, मनोख दा दुख सोखी वस्तुआं ही, ओदा दुख सोख बन गय तो इदा completely attachment तेरी होगी है, आज दी दुनियाचार पिदे यह है का बेजिनिया ज्यादा attachments ने उन्ही ज्यादा expectations ने उन्ही ज्यादा attachments ने उन्ही ज्यादा सभियाँ समझ से आने है, ते आज यह पूल लेजनी है कि यह temporary ने पर्माने नहीं है यह जदो आसे temporary ने नाड अट गुरु पाद्शा फिर गल कर दे हैंगे ने बेरी इंपॉर्टन गुरु आख देने जदो मनुख आत्म तल ते जूंदा सी ने पर कॉंशिस लेवल ते चिंता स्ट्रेस बरीज एंग्जैटी और साथ थे सोग मोग कोई वैर विरोद नफरत एर्का मान परमान यह बिलकुल ह और भुटासी ताहओ देच अंकार नीजी थोड़ा सी ता कोई चिंता नीजी इनी के सानु वस्तुमा होनियानी चाहिए पर साथी जडी पीज़ी पीज़ी अनंद नांद निरपर नहीए ज़ी डिपेंडेंटेंसी नहीं होनी चाहिए ज़ी अब दो साल दा बच्चा होए वो प्रडाने ना खेड़ता होगी, पड़ रसी कहानी है, वो गुम जावे टुट जावे ना उनको चिंता नहीं होगी, उनमा एक पांच साल दे बच्चे नो आई पैट ते खेड़ता देखिया ते उधी बैटरी खत्म होगी, ते ही चीक दा चलौंदा हैगा, उधी चिंता स्ट्रेस, डिप्रेशन ए मनोख़दियां आपनियां क्रियेट किती होगी, इतना तो बचन दी लोड़ा है, पाव सानू डिपेंडेंसी इना ते नहीं चाहिए दी, पीश, खुशिया, अनांद, हैपिनेस, जीवन अंदर, फिर साढ़े मुडाओं देने, बिल्कुल जी आ बचन डेने क्या होगी, और खुशिया, यह विंदेन मुडाओं इना पीश, अन्दर होगी, सानू होगी, एक दूख देना पीश, इक दूख साकतवार, जमदूफ, पाशाक्त दिने, जदू तू जीवनेज जीवना जाइए, ज़ने, भीशा होगी, आदिवरा बेस्ति, जीवन दा मक्षद पूल गया है ना पर दार था नहीं अपना जीवन समझ लेया तैनू फिर प्यानक जेड़े ने जम दूत आ केर देने हर पीटी मरंतोबाद वाड़े ने अउगन विकार बाइसे रुपी जम दूत काम करोध हंकार ग्रीड क्रेविंग फर बोर और और इंटॉलरेंस जैलिस बगारा वहर बोर दे जीवन ए सारे अउगन ने तैनू जम दूत ने आ केर देने तेरे जीवन दे नेगेटिविटी पैदा हो जाना दी है फिर एक दुख रोग लगे तनता है ओके इनना कारना करके तैनू फिर ए जड़ा स सोच तेरे ना हो की रहा सचनालों नाता तोड़के पदार थां पावर स्टैटिस अपना जीवन बना के अउगन विकारां रूपी जमा दे तू बस पैके मान से करके स्रीर करके तू आत्मक रोग बन गया है तू आत्मक तारते तेरी मौत हो जान दी है फिर से नामन चपे आत्म काती है तो इस करके चिंता डिप्रेशन जडियां टेंशन स्ट्रेस जडियां वरीज बगारा ने यह तेनों आके दियाने हर रोज दे क्लेश चगड़े जड़े परवारां देना हर्पी जी ओ एत्थों ही पैंदेने और फिर गुर्शार ने बैद ना पोले जारू पाशा अगड़े ने के अफसोस दी गल एगी है कि मनों को समझ दे नहीं सरीरक रोगां दियां के दिवाईयां लए जन्दा जित्व हे अपच देने एदी जड़े आ उसनों फेर नी पकड़दा अगे गुर्शा के देने ने बैद खासम बसार किये रस पोग तांतन उठ पाशाइ रोग मन अंदे के मिले सजाएं फेर तू इन रोगों दा तड़ वाया है ना फेर तू आश्यो इश्रत पहिने शराव दा सारा लेंना ड्रग्स दा सारा लेंना वरकोल बन जानना जूय आद के पैके आपना जीवन खराब करता है ते अग्या का चा के देने मेडि पादस देने जिसमें नाम रंजन अंस जिसमें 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 बुद्धी कॉंशिस अंदर नाम रंजन, सच्या ग्यान दा गोन, रब्भी जोत, आठीके, ना, कंचन दा विकारां औगना तो रैत हो जाना, पादस आत्मक रोग दिद्वाई दस देने, जिएडा हिर दा मन पाथ्यादा ग्यान, सत्गुर्दा ग्यान लेके विवेक बुद्धी राही, रभी गुना दी सांज पालेंदा, हुकम अंदर चलना शुरू कर देंदा, निमरता तीर जिसेन, शीलता संतोक, मन ओदेब अंदर आबस देने, मन निर्मर हो जानदा, क्राम काम करोद, हंकार हमे लारच एर का नफर व्याओद, यह सारे सड जान देने, दुख रोग सब गया गवाए, नानक चूट स साचे नाए, तो इतो ही पाथ्या आख देने, कि जदों तुसी डिवाइन विज्टम लेके, मेरी चिंता, फियर, स्ट्रेस बगएरा तारे तेरे खत्म होगे, तेनों पीस, हैपीनेस, वो दे बिचों ही तेरा जड़ा दीर गरो गया, वो खत्म हो जाना है गा, तो पाथ्षा सारे जीवन दी इते ना एक पिक्चर रख देने, तेरे यह पैदा कितों हो दी है, सारी दी सारी गल है गया, वो आत्मक रोग दी गल करते है गया, और गुर्बानी गल करते हैं, फिर हो किने हर आउखद सब कट है बाई, बड़ी कमाल दी कल करते हैं, भी एदी रोग दी द्वाई है, यह तेरे अंदर है, आज़े दे मनुखदी प्रावलम है, वो द्वाई बारों पारदा है, द्वाई लबनी असी अंदरों है, गुर्पूरे बिद ना बनाई, पर एदी ओ द्वाई तेनु गुर्म दे सच दे ग्यान तो लेटो बगार नहीं मिलनी, ओना है, हर पूरे संजम कर दिया, अंदरों आदम करोगां दी द्वाई लेंड दा रास्ता, गुरू तेनु आप दस दा, गुर्पूटा अंदर खूटा अंदर खूटा अम आत्मक रोग ने, इन आदे मालू मैं तेन देना, ते मैं इन आनु खादम करना, ते मेरे स्रीरक रोग, ओदे चासी समरी करिए हर भी जदों वसी फिर इस सिदान तो तो टूट जाने है, कि गुरू पात्षा सानु दारू आत्मक रोग गां दी दास्ते हैगे, फिर जासी आत्मक रोग वाल त्यान नहीं दिता हैगा, ते सानु किया कि तुसी जाप कर लो थोड़ा स्रीरक रोग मिठ जूगा, फिर साड़ा फोकस आत्मक रोग मिठाउन ते नहीं रहना हैगा, साड़ा फोकस स्रीर ते असी पढ़ जान दे है, इस फोकस चेंज हो रहा है जी, असी जाप करके बहुत जापना चाहिए है, बहुत वद्यागाले राबनों हमेशा याद रखना चाहिए है, पर जिस मकसद ना लोग फोकस ही चेंज कर देता गया, कि ओ फोकस चेंज करके तुसी विकारा तो तो पिछे हटनी रहे, पर कि ओ थोड़ी देर ली जापन देना जापना तो टुट जाने से जाытना है, जो गुर्मद इस दन तो टुट जाने उन अगले अगले अब अब युर्मद इस दन तो टुट जाने आ है तां ऑसी करम कानद़ज पाए Gibbs लिए है, ख़ै आख गोरे सिना फोकस ही नहीं है, और पर पीर ठोलसा कि पिमिन देनुखता ही आपने ब sparkling Beckert बादेने उपने संसकार बादेने पीजह है। जो फोक्स ही नहीं वह फोक्स तो फोकस तो देता है, तो फिर पटकनाज को हो सी निकल नहीं सकते、 आतमक को भॉख हटना नहीं है तो इसी करके जो आज जिसी देख रहे हैं, कनफूजन जडी हरी है बहुत जादा गडिए, पर इस कनफूजन ऐसी आप खटम कर सकने हैं, बाणी दा सहरा, पानी सहरा लेके, घुरू साफ जिसने तो ये शबत पढ़ पढ़ पके सांव गूरू है।This जीमान जाज तो इस दिनाली कर दें जी आज दे इस प्रोग्रम दे इसमापती फीडबैक जरूर देना 604-603-7555 या फिर तुसी डिरेक्टली भी दॉक्टर हर्बन सिंग कंडोलों ना गलबात करना चाहो ता 604-839-1308 दे फोन कर सकते हो तानवादी आसी अपने स्पॉंसर दे अडिवर्टाइजर दे जना दी बदाल दे प्रोग्रम्स तो अड़े तक पहुंच देने तो अड़े तो भी सही होग दी आस कर दे हैं कि इस प्रोग्रम मों हो रगगे चलान लए साधे ना स्पॉंसर्शिप रही या फिर एडवर्टिस्वन रही जरूर सपोर्ट करो ताके इसी नरंतर एहोजे प्रोग्रम्स लाके हाजर होंदे रहिए इस दिन आलिए सारे प्रोग्रम्स तो सी youtube.com slash harpreet singh show दो जाके देख सकते हो फिर मुलाकात करांगे तक तक बुद बाई